और चलिए अब आपको ग्राफिक के जरिए भी बताते हैं यशवंत सिन्हा ने आज जब नामांकन पत्र दाखिल किया है तो क्या कुछ कहा गया। तो राष्ट्रपति पद के लिए विपक्ष के उम्मीदवार हैं यशवंत सिन्हा और उनके बारे में आपको ये जानकारी दे दें। तो नवंबर 1937 में पटना में यशवंत सिन्हा का जन्म हुआ और अब इनको विपक्ष की तरफ से उम्मीदवार बनाया गया है। 1960 तक पटना विश्वविद्यालय में शिक्षक के तौर पर अपनी सेवाएं यशवंत सिन्हा ने दी हैं और विपक्ष के तौर से अब इस समय साझा उम्मीदवार है। 1960 में आईएएस के लिए भी यशवंत सिन्हा का चयन हुआ और फिर राजनीति तक वो कैसे आए, यह अहम बात हम आपको ग्राफिक के जरिए बता रहे हैं। 24 साल तक बतौर प्रशासनिक अधिकारी भी उन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं और फिर बिहार सरकार के वित्त मंत्रालय में सचिव और उप सचिव के पद पर भी यशवंत सिन्हा रहे। भारत सरकार के वित्त मंत्रालय में उप सचिव के पद पर भी उनकी नियुक्ति हुई और फिर अपने कार्यकाल के दौरान भारतीय दूतावास में भी उन्होंने अहम जिम्मेदारी को भी संभाला। तो कार्यकाल के दौरान 1971 से 1974 तक जर्मनी में भारतीय दूतावास के पहले सचिव भी उनको नियुक्त किया गया और यशवंत सिन्हा ने 1986 में फिर जनता पार्टी को ज्वाइन किया और यहां से यशवंत सिन्हा का जो राजनीतिक सफर है वो शुरू हुआ। इसके बाद जनता पार्टी में ही पार्टी महासचिव का पद यशवंत सिन्हा को दिया गया और 1988 में पहली बार राज्यसभा के लिए यशवंत सिन्हा का निर्वाचन हुआ, यानी कि उनको चुना गया। फिर 1990 और इक्यानवे में चंद्रशेखर सरकार में वित्त मंत्री के पद पर उन्होंने काम किया।